तो गाइज आज इस video में आपको स्मार्टफोन से ही किस तरीके से प्रोफेशनल audio रिकॉर्ड करते हैं, फिर उसको किस तरीके से प्रोफेशनली एडिट करते हैं, ये आपको बताया जाएगा। और साथ साथ में video के अंत में आपको ये भी बताएंगे कि मैच कैसे कराते हैं audio video के, अगर लास्ट में आप मैचिंग कराते हो तो वो कैसे कराते हैं, वो सारी चीजें इस video में देखने को मिलेगा। और ये जो सारे काम हमने बताया इसमें कौन सा ऐसे ऐप यूज करते हैं जिससे कि ये काम और अच्छा हो पाए, और उस ऐप में पर्टिकुलर कौन से फीचर्स को इनेबल डिसेबल करना चाहिए जिससे कि ये काम और अच्छा हो जाए, तो ये सारी चीजें आज इस video में बताएंगे। और अब अगर आपको एग्जाम्पल के वे में बात करें कि ये editing में आपको क्या कर दोगे, ये क्या कर दोगे, तो जैसा कि आप ये एग्जाम्पल सुन रहे होगे कि हमारी audio किस तरीके से आपको क्लियर सुनाई दे रही होगी। और हमने जानबूझ के ये दिन में शूट कर रहा हूँ कि और बगल में मेन रोड भी है, जिससे कि आपको पता चल जाए कि इतने भी मतलब नॉइज में भी हमारी audio किस तरीके से आपको सुनाई दे रही है। और मैं वो नहीं बताऊंगा कि पीसी वाला ऑडेसिटी आ गया मोबाइल में जिसका नाम है लेक्सिस audio एडिटर, ये नहीं बताएंगे आपको। एक नया आपको बताएंगे मतलब audioediting app के बारे में जो कि काफी प्रोफेशनल है, इससे तो काफी ज्यादा, क्योंकि ये जो audio लेक्सिस एडिटर का नाम सुने होंगे या फिर देखे होंगे video अगर आप रिसर्च कर रहे होगे तो, तो उसमें आवाजें दबती है या फिर उसमें नॉइज को हटाने के साथ साथ हमारी आवाजें दब जाती है, तो वो बेकार है। और आप हमारी आवाज सुन लो, इसी तरीके से आप भी एडिट कर पाओगे। इसलिए video को पूरा देखिएगा और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लिया। तो चलिए video को शुरू कर लेते हैं। तो गाइज audio को एडिट करने के लिए हमें तो audio फाइल की जरूरत पड़ेगी, तो हम audio कहां से ला सकते हैं? दो तरीके हो सकते हैं। हम जैसे कि इस तरीके से video बना रहे हैं तो माइक्रोफोन लगा दिया स्मार्टफोन में, video के साथ audio चिपक रहा है, मतलब साथ में है। और दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि आप अलग से audio को रिकॉर्ड करते होगे, मतलब अलग से कोई माइक्रोफोन होगा, वायरलेस होगा, या फिर अलग से आप मोबाइल ही यूज कर सकते हो, तो अलग से वो आपको audio फाइल मिल गया, तो इस तरीके से आप उसको एडिट कर सकते हो। लेकिन पहला स्थिति जो बताया कि हमारे video के साथ है तो वो कैसे एडिट होगा, तो इसके लिए देखिए प्ले स्टोर पे बहुत सारे ऐप आते हैं जो कि आपके video से audio को अलग कर देता है। लेकिन जो मैं यूज करता हूँ ऐप, उसका नाम है video to MP3 converter, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इसमें क्या होता है, बहुत सिंपल सा इंटरफेस है, अपना video को इंपोर्ट कराओ और MP3 टॉगल को MP3 की तरफ करो और फिर कन्वर्ट कर दो, आपका video MP3 में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हमारा दोनों स्थिति में audio मिल गया, अब हम इसको एडिट कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि आप audio किस तरीके से रिकॉर्ड कर सकते हो editing करने से पहले, क्योंकि अगर आप स्मार्टफोन से रिकॉर्डिंग करते हो तो क्या अपनाना चाहिए, कौन सा ऐप यूज करना चाहिए अगर आप अलग से audio को रिकॉर्ड करते हो, उसके बारे में बात करते हैं। देखिए सबसे पहले अगर आप स्मार्टफोन से किसी को भी देखते होगे इन्फ्लुएंसर को social media पे, तो आपको लगता होगा ये अपना स्मार्टफोन दिखा रहा, नया लिया है ना, एप्पल का है इसलिए दिखा रहा। वो दिखा नहीं रहे होते, कुछ दिखाते हो, लेकिन बहुत सारे लोग अपना audio को रिकॉर्ड करते हैं इस तरीके से, हाथ में चेंज करके इस तरीके से audio रिकॉर्ड आप भी कर सकते हैं अलग से, या वॉइस ओवर कुछ भी करना हो, बहुत प्रोफेशनल वे में आप स्मार्टफोन से ही audio को रिकॉर्ड कर सकते हो, बस शर्ते जो मैं बता रहा हूँ वो आपको करना चाहिए। तो पहला क्या है कि जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि जो स्मार्टफोन का माइक्रोफोन की गेन होता है वो कम होती है। आपको क्या करना है कि थोड़ा सा तेज बोलना है जिससे कि ये अच्छे से पकड़ पाए, इतना भी तेज नहीं, मतलब आप जितना नॉर्मल बोलते हो उतना ही बोलना, बस धीरे ना बोलना, तो जिससे कि अच्छे से ये समझ पाए। और बिल्कुल इसको बिल्कुल पास माना रख लेना कि हम धीरे बोलेंगे और यहाँ पर चिपका लेंगे, तो ये नहीं, आपको मतलब मीडियम रेंज पे एक ही नहीं पीछे रख लिए, हेलो गाइज आज हम आपका इंटरव्यू ले रहे हैं, तो फिर आपका इंटरव्यू का कोई भी audio रिकॉर्ड नहीं होगा, बिल्कुल बीच में रखना है। तो बीच में रखोगे तो आपका audio भी अच्छा से रिकॉर्ड होगा।
और बिल्कुल सामने भी ना रखना, जैसे बोल रहे हो बिल्कुल उसके सामने, क्योंकि यहाँ से आवाज और हवा दोनों निकलती है, या फिर ब भ भ इस तरीके के जो आवाज होते हैं ना, तो वो इसमें बिल्कुल डिस्टर्ब करेगा या फिर बेकार लगेगा, हवा की जैसे मतलब आंधी उंधी आ जाएगी आपकी audio में। तो इस तरीके से आपको ऐसे रखना, ऐसे रखना, ऐसे रखना, बिल्कुल इसके सामने छोड़ के कहीं भी रखना है, क्योंकि audio जो बोल रहे हो आप वो तो चारों दिशाओं में फैल रहा है, लेकिन हवा आगे ही रहती है। जैसे कि आप फोन पे कॉल भी करते हो तो ऐसे कॉल करते हो, क्योंकि हवा इधर चली गई, audio तो इधर ही ले ही लेगा। तो इस तरीके से आपको अलग से रखना है, इस तरीके से नॉर्मल जैसे लोग यूज करते हो वैसे यूज कर सकते हो। और कुछ बेसिक tips क्या अपना सकते हो कि घर में अगर आप शूट कर रहे हो तो पंखा, एसी, गेट, खिड़की ये सब बंद करके रख सकते हो। तो ये तो ऑप्शनल है, अगर आप आउटडोर शूट कर रहे हो तो ये सब नहीं कर सकते हो, लेकिन घर में हाँ जितना हो सके ये तो आप करोगे ही अपने अच्छे audio को रिकॉर्ड करने, लेकिन नहीं भी करोगे तो आप इस audio मतलब audio editing app से वो सारी चीजें रिमूव कर सकते हो, जो कि आगे आपको बताने ही वाले। लेकिन जो सबसे मेन बात है, मोबाइल से, स्मार्टफोन से या फिर कुछ भी अलग से आप audio रिकॉर्ड करते हो, BEST APP यूज करना, क्योंकि हमारे जो स्मार्टफोन के रिकॉर्डर होते हैं मतलब audio को रिकॉर्ड करने के लिए, उसके गेन, एक तो ऐसे ही मोबाइल फोन का गेन कम होता है वो और उसको कम कर देता है, या फिर उतना अच्छा से बेस्ट पॉसिबल नहीं ले पाता, मतलब उसका पूरा यूज नहीं कर पाता, मतलब कहता है हाँ तुम आराम से रहो, तुमको अच्छे से यूज नहीं करेंगे। लेकिन थर्ड पार्टी ऐप जो होते हैं audio को रिकॉर्ड करने के लिए, वो बिल्कुल इसको निचोड़ के काम करवाता है, मतलब अच्छे से, और बहुत सारे फीचर्स मिल जाएंगे जिससे कि और आप भी अपने audio को अलग अलग मतलब फंक्शन में अलग अलग मतलब फ्रीडम मिल जाती है आपको audio को रिकॉर्ड करने के मामले में। ऐप का नाम है recforge2। ये बहुत सारे यूट्यूबर यूज करते हैं, मतलब इसमें काफी इतने ही सारे फीचर मिल जाते हैं, काफी सारे यूट्यूबर, मतलब पहले मैं भी दूसरा यूज करता हूँ, लेकिन अभी रिसेंटली मैं इसको यूज करने लगा हूँ, मतलब काफी फीचर देखने को मिल जाता है, काफी अच्छी रिकॉर्डिंग होती है, जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसमें क्या क्या फीचर आपको इनेबल करके रिकॉर्डिंग करना चाहिए। आपको लाइव इसी से रिकॉर्डिंग करेंगे और इसी को edit करेंगे। तो सबसे पहले इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो ओपन करने के बाद आपको इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। तो यहाँ पर देखिए, अगर आप कुछ भी नहीं सेटिंग करना चाहते हो तो यहाँ पर जो ये ऑप्शन मिल रहा है इस पर टैप करोगे आपकी रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी। लेकिन जो हमारी कहने का आपको है कि क्या आपको करना चाहिए, यहाँ पर देखिए ऊपर राइट साइड में कॉर्नर में एक मतलब माइक का ऑप्शन है, इस पर जैसे आप टैप करोगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो पहला ऑप्शन इफेक्ट का, इस पर टैप करना है। इस पर देखिए दो ऑप्शन मिलेंगे, एक नॉइज सप्रेसर, एक एकॉस्टिक इको कैंसलर। ये दोनों को ऑन कर देना। जैसा कि आप देखते हो नॉइज कैंसिल करते हैं तो पहले थोड़ा बहुत कर देगा लेकिन उतना नहीं, लेकिन हाँ ऑप्शन दिया है तो इसको इनेबल कर दो। एकॉस्टिक ये जो दिया हुआ होता है कि इको कम करता है वो भी आप ऑन कर दो। तो ये दो चीजें आपको यहाँ से ऑन करना। और सेटिंग क्या करनी चाहिए, ये थ्री बटन है लेफ्ट साइड में ऊपर कॉर्नर में, यहाँ पर आपको टैप करना, यहाँ पर सेटिंग में जाना। सेटिंग में आपको क्या करना सबसे पहले देखिए, पहला audio रिकॉर्ड, पहला सेटिंग, इस पे जाना। इसमें जाने के बाद पहला ऑप्शन है देखिए, इस पर टैप करोगे तो यहाँ पर मतलब फॉर्मेट दिखा देते हैं audio का कि MP3 में, OGG, wave, WMA, इस तरीके से आप कोई भी फॉर्मेट में रिकॉर्ड कर सकते हो। तो अगर आप हमारी मानोगे तो आप MP3 में अगर आप रिकॉर्ड करोगे तो वो बेसिक होती है, मतलब सारे जगह मतलब यही यूज करते हैं, तो आप रिकॉर्ड कर सकते हो, लेकिन फाइल छोटी बनेगी और थोड़ा बहुत मतलब क्वालिटी घटेगी। लेकिन आप वेब में, वेब समझ सकते हो एक रॉ होता, मतलब इसमें ज़्यादा डाटा रहेगा, audio अच्छी रिकॉर्ड होगी या फिर डिटेल ज़्यादा होंगे, तो आप वेब में रिकॉर्डिंग कर सकते हो वो अपने हिसाब से। अगर ज़्यादा स्पेस है तो MP3 या वेब में, तो मैं वेब सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन है मोनो का, तो इसमें क्या होता है कि अगर आपका स्मार्टफोन या फिर अच्छे से मतलब सपोर्ट करता है तो स्टीरियो साउंड रिकॉर्ड कर सकता है। इस अगर आप स्टीरियो पे कर दोगे तो, तो हमने स्टीरियो पे कर दिया है, तो उसके बाद देखना कि राइट का अलग audio रिकॉर्ड होगा, लेफ्ट का अलग, जो कि अभी वार के रूप में दिखाई देगा वो देखना। अब इसके बाद हम यहाँ से इसको ओके कर देते हैं। उसके बाद दूसरा ही ऑप्शन यहाँ पर मिलता है सोर्स का। सोर्स में आपको जाकर यहाँ पर माइक्रोफोन का सोर्स बताना, मतलब फ्रंट माइक्रोफोन या बैक माइक्रोफोन या डिफॉल्ट। तो देखिए मैंने इसको तीन स्मार्टफोन में चेक किया, एक अपने, एक इसमें और एक और फ्रेंड के फोन में। तो मैंने ऐसा देखा दो स्मार्टफोन की बैक माइक्रोफोन पे करते ना तो इस माइक्रोफोन जो एक ऊपर होता एक नीचे होता, दोनों से रिकॉर्ड करता। तो दोनों से रिकॉर्ड करने से क्या होता है कि आप ऐसे पकड़े हो, ऐसे पकड़े हो, ऐसे पकड़े हो, मतलब एक एक अच्छे से रिकॉर्ड कर पाता, क्योंकि मोबाइल टेढ़ा भी हो जाएगा तो कम नहीं रिकॉर्ड करेगा, ऐसे भी हो जाएगा तो भी कम नहीं करेगा, ऐसे करोगे ऐसे करोगे कैसे भी करोगे आपकी audio एक नॉर्मलाइज वे में आपका रिकॉर्ड होगा। अगर फ्रंट में करोगे तो आपको उल्टा करके ऐसे पकड़े रहना पड़ेगा, नहीं तो फिर अगर ऐसे करोगे तो नीचे से रिकॉर्ड करेगा। इसलिए आप बैक माइक्रोफोन पर इनेबल करके इसको रखिएगा, जिससे कि आपका audio नॉर्मलाइज वे में मतलब हमेशा अच्छे, मतलब एक ही समान रिकॉर्डिंग होती रहे। उसके बाद इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, बैक चले जाते हैं। अब यहाँ पर आपको सिंपल वे में जो मैंने बताया था कि यहाँ से आप रिकॉर्डिंग शुरू कर सकते हो, जो रेड वाला माइक का बटन है। तो यहाँ अब देखिए हम आपको बताना चाहते हैं, जो कि आपको एडिटिंग आपको बताएंगे, उसमें कहीं आपको आठ सेकंड का गैप लेना होता है, मतलब आठ सेकंड में ऐसा चीज हो जिसमें आप ना बोल रहे हो, सिर्फ नॉइज हो, मतलब वातावरण का जो भी आवाज है वो होनी चाहिए। तो मैं इसमें आठ सेकंड का गैप पहले लेंगे और उसके बाद हम बोलना शुरू करेंगे। तो आप देखिए एग्जाम्पल के वे में।
तो हेलो गाइस, जैसे कि देखिए मैंने 11 सेकंड का गैप ले लिया, उधर आपका मतलब नॉइज़ रिकॉर्ड हुआ होगा, जो कि आपको आगे बताएंगे किस लिए मैंने वो नॉइज़ रिकॉर्ड किया था। और अब देखिए कि हमारा audio रिकॉर्ड हो रहा है, राइट में अलग, लेफ्ट में अलग, जैसे कि दो वेव बन रहे हैं। और यहाँ पर जो सबसे मेन फीचर होता है रिकॉर्डिंग के समय ही आप कर सकते हो। यहाँ पर नीचे एक टॉगल मिलता है, इसको आप बढ़ा सकते हो। बढ़ाने के बाद ये और भी ज़्यादा audio रिकॉर्ड कर पाता है। अगर आपको नॉइज़ ज़्यादा है बैकग्राउंड में तो आप इसको थोड़ा कम कर लो और पास ला के बोलो। और अगर बैकग्राउंड में नॉइज़ बिल्कुल नहीं है और आपको धीरे धीरे बोलना है तो इसको बढ़ा दो, पूरा फुल भी कर सकते हो इस तरीके से। तो आपका वेव की साइज़ देख रहे हो बढ़ रहा है, मतलब इस तरीके से आप यहाँ मतलब लाइव रिकॉर्डिंग के समय आप यहाँ पर ये सारी चीज़ें कर सकते हो। तो ये तो मेरा audio रिकॉर्ड हो गया। अब हम इसको एडिटिंग में ले जाएं, तब हम इसको बंद कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए
इसके इस बटन पे बंद करने के बाद आपको ऐड आएगा, इसको तो सिंपल से वन क्लिक में कर चले जाओ। उसके बाद इसको आपको टैप करना, तो आपका देखिए audio रिकॉर्ड हो गया। देखिए अंठावन सेकंड का है सिर्फ, दस एम बी की मतलब फाइल बन गई। यही होता है वेब। MP3 में करते तो वो के बी या एक दो एम बी का बनता। तो ये फर्क होता है अगर आप वेब में रिकॉर्डिंग करते हो तो। अब आती है मेन चीज की कि ऐप कौन सा है जिससे कि आप एडिट करोगे, सब चीज तो करवा लिया। देखिए इस ऐप का नाम है wavepad. तो इसके दो वर्जन आते हैं, एक free version और एक प्रीमियम वर्जन जिसका नाम है wavepad master editon, और एक है
wavepad free edition, इस तरीके से बोल सकते हो। तो देखिए आप कहोगे दोनों में डिफरेंस क्या, आप सारे काम जो मैं आज बताऊंगा वो आप फ्री वाले में भी कर सकते हो। तो उसमें कह सकते हैं कि पेड करो, कुछ कुछ ऐसे फीचर्स हो या फिर कुछ ऐसी चीजें होती है जिसमें आपको प्रीमियम में ही मिलेगा और फ्री वाले में नहीं मिलेगा, लेकिन आप फ्री वाले से भी काम चला सकते हो। दोनों ही आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। लेकिन जो पेड वाला वो तेरह सौ का मिलता है, तो मैं आपको पेड वाले से ही करके दिखाएंगे। अगर आप यूज करना चाहते हो पेड वाला तो आप तो जुगाड़ तो जानते हो, लेकिन हमारी आप मानो तो जैसा कि डेवलपर भी बहुत सारी मेहनत करते हैं इस पे, तो आप इसको परचेस ही करना। क्या यार, अगर आप मतलब काम कर रहे हो एक अच्छे social media पे तो तेरह सौ लगाकर अपने audio को सुधार सकते हो। जैसे कि आप जानते हो video का मेन पार्ट होता है audio, तो audio आपका सुधर रहा है तेरह सौ में, तो और क्या चाहिए। तो मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा, आगे आपकी मर्जी। तो चलिए देख लेते हैं wavepad master edition में अपने audio को किस तरीके से edit करते हैं। तो ये है wavepad master edition. तो चलिए हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से पोर्ट्रेट में आपके सामने ओपन हो जाएगा। कुछ कुछ वर्जन में आपको लैंडस्केप में भी ओपन होगा, लेकिन सारे फीचर्स एक ही देखने को मिलेगा, चाहे लैंडस्केप में हो चाहे पोर्ट्रेट में। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर उस audio को इंपोर्ट कराना है जिसको हमें edit करना है। तो उसके लिए देखिए यहाँ पर ओपन का ऑप्शन है, ओपन के ऑप्शन पे जाएंगे, बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे आपको audio को इंपोर्ट कराने के लिए। तो हम फाइल से करा लेते हैं, ओपन फाइल। और हमारा जो भी audio है यहाँ पर जैसा कि रेक फोर से हम रिकॉर्ड किए थे तो उसी में होगा। तो रेक फोर में जाते देखिए ये रिकॉर्डिंग किया था जो यहाँ पर आ चुका है, तो इसको हम इंपोर्ट करा लेते थे। यहाँ पर टाइप किया, यहाँ ओके किया, आपका audio इंपोर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका audio यहाँ पर इंपोर्ट हो गया। तो यहाँ पर देख रहे हो बहुत सारे मतलब बार दिख रहे हैं, कहाँ जहाँ ज़्यादा बोले जहाँ कम बोले। जैसे कि आपको बताया था कि शुरू में कुछ देर का हमने मौन व्रत धारण किया था, तो वो यहाँ पर देखिए शुरू में आ गया। तो अब इसको किस तरीके से edit करते हैं, अब ये बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। अगर ना समझ में आए तो इसको दोबारा देख लीजिएगा इस पार्ट को, क्योंकि यही इस video का मेन पार्ट है या फिर जो भी बोलो। ये तो आपका video मतलब audio पचपन सेकेंड का, अगर बड़ा होता तो आप इस तरीके से स्लाइड भी कर सकते थे, किसी भी पार्ट में इस तरीके से जूम करके जा सकते थे, जैसे कि मैं इस तरीके से जा सकता हूँ, तो ये आप कर सकते हो। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, देखिए सबसे पहले हमें करना क्या है, हमें जो शुरू में मौन व्रत धारण किया था वो इसीलिए किया था कि वहाँ से हम सैंपल ले सकें, मतलब चख सकें कि स्वाद कैसा है नॉइज़ का। तो हम चखते हैं, तो चखने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए इस तरीके से यहाँ पर टाइप करके इस तरीके से स्लाइड कर देना। ये जो आप सैंपल लिए इस तरीके से स्लाइड करके यहाँ पर एक जगह टाइप करके दाएं या बाएं इस तरीके से स्लाइड कर सकते हो। जैसे यहाँ पर स्लाइड किया इस तरीके से दाएं मतलब बाएं मतलब कर दिया। तो इस तरीके से हमने वहाँ सैंपल ले लिया। ये आठ सेकंड से छोटा होना चाहिए। अब इसके बाद क्या करना, हमें ऊपर से देखिए ऑप्शन है इफेक्ट, तो इफेक्ट में जाएंगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जो कि मतलब नॉर्मलाइज, इक्वलाइज, मतलब बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, वो आप देख लेना। लेकिन आज मैं नॉइज़ को हटाना सिखा रहा हूँ। तो यहाँ इफेक्ट में जाने के बाद एक आपको मिलेगा क्लीनअप का, तो क्लीनअप पे जैसे जाओगे तो यहाँ भी बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएगा। तो हमें नीचे देखना है ग्रैब नॉइज सैंपल, मतलब हमें नॉइज का सैंपल लेना है, तो यहाँ पर हम टैप कर देंगे। देखिए ये आठ सेकेंड का बड़ा था इसलिए ये एरर आ गया, तो इसको हम काटेंगे, फिर थोड़ा छोटा सा सैंपल लेंगे।
अब इतना बड़ा सैंपल लिया, अब फिर से क्लीन अप में गए, ग्रैब नॉइज सैंपल पे गए, देखिए अब ये ले लिया, तो वो अब हमारा सैंपल ले चुका है। अब हम इसको बताते हैं, ये जो सैंपल है पूरे video में अप्लाई करो, video नहीं audio में। तो अब हम क्या करेंगे, edit में जाएंगे। edit में जाने के बाद हमें क्या कितना में edit करना था, यहाँ पर देखिए एक पहला ही ऑप्शन मिल जाएगा सेलेक्ट का। सेलेक्ट पे जैसे करोगे तो सेलेक्ट ऑल का ऑप्शन आ रहा है, select to start, select to end, बहुत सारे ऑप्शन, लेकिन पूरे में आपको edit करना होगा तो हम सेलेक्ट टू ऑल कर दिए। मतलब अब ये पूरे audio में अपना नॉइज चख लिया है। अब हम इसको क्या करेंगे, फिर से edit में या मतलब इफेक्ट में जाएंगे और यहाँ पर क्लीन अप का ऑप्शन है, फिर से क्लीन अप में जाएंगे और यहाँ पर देखिए क्या ऑप्शन है, ग्रैब नॉइज सैंपल पिछली बार किया था। अब आपको क्या करना है, पूरे में अप्लाई करने के बाद अप्लाई सब्ट्रैक्ट फ्रॉम ये, तो इसको जैसे आप टाइप करोगे तो आपके आवाज़ मतलब जो भी audio उससे नॉइज पूरा हट जाएगा। देखिएगा आपके ग्राफ में कितना डिफरेंस आएगा। देखें आपका मतलब नॉइज बिल्कुल हट गया। मतलब अब आप इसको सुनो कि edit करने के बाद कैसा सुनाई देता है।
तो हेलो गाइस, जैसे कि देखिए मैंने 11 सेकंड का गैप ले लिया, उधर आपका मतलब नॉइज़ रिकॉर्ड हुआ होगा, जो कि आपको आगे बताएंगे किस लिए मैंने वो नॉइज़ रिकॉर्ड किया था। और अब देखिए कि हमारा audio रिकॉर्ड हो रहा है, राइट में अलग, लेफ्ट में अलग, जैसे कि दो वेव बन रहे हैं। और यहाँ पर जो सबसे मेन फीचर होता है रिकॉर्डिंग के समय ही आप कर सकते हो। यहाँ पर नीचे एक टॉगल मिलता है, इसको आप बढ़ा सकते हो। बढ़ाने के बाद ये और भी ज़्यादा audio रिकॉर्ड कर पाता है। अगर आपको नॉइज़ ज़्यादा है बैकग्राउंड में तो आप इसको थोड़ा।
तो आपने देखा कितना सिंपल वे में कुछ ही, जैसा कि आठ सेकंड का मैंने जो शुरू में शांति व्रत रखा था वो क्यों रखा था, आपने देखा कि इस तरीके से सिंपल वे में आप पूरे audio से नॉइज हटा सकते हो। लेकिन अब बात करते हैं audio को मैच कराने। अब audio edit हो गया, अब हमें video के साथ चिपकाना है उसको, तो मैच कैसे करा सकते हो। मैं कैसे करता हूँ, क्योंकि मैं साथ में video बनाता हूँ, मतलब video से audio को अलग करते हैं तो मतलब दोनों का लेंथ समान होता है, तो वो तो नॉर्मली काइनमास्टर में जाते हैं नीचे लगाते हैं। लेकिन एक tips होता है जो कि आप देख लीजिए कि किस तरीके से हम मैच कराते हैं। तो ये है मेरा काइनमास्टर। काइनमास्टर को ओपन कर लेते हैं। काइनमास्टर को ओपन करने के बाद प्लस वाला बटन पर सिक्सटीन एस्पेक्ट रेशियो नाइन, उसके बाद सबसे पहले आपको वो video इंपोर्ट कराना है जिस पे आप editing कर रहे हो या मैच कराना है, तो मैं उसको इंपोर्ट करा लेता हूँ। जैसे कि मैंने ये audio मतलब audio ने video इंपोर्ट करा लिया। अब हमें करना क्या, सबसे पहले तो हमें इसका audio चाहिए नहीं, इसका तो audio में नॉइज़ भरा है, तो इसका हमने नॉइज़ मतलब audio को म्यूट कर दिया। अब हमें वो audio यहाँ पर इंपोर्ट कराना है जो कि मैंने edit किया, जैसा कि हमने अभी आपको समझाया कि किस तरीके से edit करते हैं। तो आपको जहाँ भी फाइल में है वो आप यहाँ पर इंपोर्ट करा, तो जैसे कि ये है, तो यहाँ पर जाकर मैं ये प्लस वाले बटन पर टैप करा के यहाँ पर इंपोर्ट करा लिया। अब जो मैंने बताया था कि मेन बात क्या है, क्योंकि video भी उतना ही बड़ा है audio भी उतना ही बड़ा, तो हमें करना क्या है इसमें, देखिए इसको सबसे लास्ट में देखना, हम आपको दिखाते हैं कि लास्ट में क्या अंतर होता है। यहाँ पर देखिए जूम करोगे तो डिफरेंस आ रहा है, ये बहुत कम का डिफरेंस होता है, आपको निग्लेजिबल मतलब बहुत कम छोटा सा होता है, लेकिन फिर भी इसको हम सॉल्व किस तरीके से करते हैं जिससे कि बिल्कुल मैच कर जाए हमारे video के जो लिपसिंग होती है और हमारे जो अलग से audio रिकॉर्ड किए। तो उसमें हम मतलब audio वाले पे टाइप करेंगे, उसके बाद हमें देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है लूप का।
लूप के ऑप्शन पे टैप करेंगे, फिर loop to end. Loop to end करने के बाद फिर ये अपने आप नॉर्मलाइज हो जाएगा पूरे वीडियो के साइज के हिसाब से।
लेकिन अगर आप अलग से audio रिकॉर्ड करते हो, कुछ अलग मशीन रखे audio को रिकॉर्ड करने के लिए, तो उसकी रिकॉर्डिंग कभी और शुरू होती होगी, आपके स्मार्टफोन में वीडियो की रिकॉर्डिंग कभी और शुरू होती होगी। तो इसमें आप ये कर सकते हो कि दोनों की आप audio रिकॉर्डिंग ऑन कर के रखना और मैचिंग करा मैचिंग कराते समय क्या tips अपनाना कि पहले video बनाने समय ताली बजा देना। ताली बजाने से क्या होगा कि ये जो अलग से आप रिकॉर्डर बार बार पीछे क्यों करो, पीछे रिकॉर्डर थोड़ा ना लगा, मतलब कहीं भी आप माइक्रोफोन रखे हो तो वहां पर माइक्रोफोन रखा है तो उसमें audio रिकॉर्ड होगा, उसमें audio रिकॉर्ड होगा, तो दोनों में ताली की आवाज रिकॉर्ड हो जाएगी, तो आपको पता चल जाएगा कि इस ताली के बाद हमारी मेन video शुरू हुई हो। तो मैचिंग के समय आप जाओगे audio तो आपको अलग रहेगा, edit किया हुआ video भी रहेगा, जहां ताली बजाए हो वहां सामना सामनी करके थोड़ा लिपसिंग जो होती है उसको ध्यान में रख के मैच करा लोगे तो आपकी audio उसमें भी मैच हो जाएगी। तो इस तरीके से आप अपने audio को भी मैच कर सकते हो। तो गाइस video यहाँ खत्म होता है। जैसा कि मैंने आपको सारी चीजें बता दिया, जो भी ऐप मैं यूज करता हूँ तो वो सारे का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आपको ये बताना है कि video आपको कैसा लगा, आप लाइक करके बता सकते हो या फिर कुछ पूछना है तो कमेंट कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो इस video में इतना ही, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।